Delhi में यमुना का जलस्तर लगातार खतरे के निशान को पार कर रहा है। यमुना के उफान को देखते हुए प्रशासन हाई अलर्ट पर है। लोगों को यमुना से दूर रहने की सलाह दी गई है। किसी भी हालात से निपटने के लिए कई बोट तैयार हैं।
राजधानी Delhi के अंदर यमुना उफान पर है। मेरे पीछे जो तस्वीरें हैं वो Delhi बोट क्लब की हैं। यहीं से जो सारे एफर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से लिए जाते हैं उनको इम्प्लीमेंट किया जाता है। आ, मौके के ऊपर यहाँ पर आप बोट्स की तादाद देख सकते हैं। करीबन बताया जा रहा है कि 100 से ज़्यादा बोट्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। राउंड द क्लॉक 24/7 यहाँ पर गोताखोर तैनात रहते हैं। आपात स्थिति के अंदर किसी को अगर रेस्क्यू करने की ज़रूरत आती है आ, या फिर इंस्पेक्शन के लिए किसी का विजिटेशन होता है एडमिनिस्ट्रेशन से या फिर किसी मंत्री से, आ, तो इन बोट्स का इस्तेमाल किया जाता है। 206 मीटर का जब यमुना का वाटर लेवल टच हो गया था उससे पहले ही जो इवैक्यूएशन था वो पूरा कर लिया गया था और अभी माना जा रहा है कि यमुना बैंक्स के आसपास कोई भी व्यक्ति मौजूद नहीं है। चूंकि यमुना का जलस्तर जब सामान्य होता है तो यहाँ पर मवेशियों को लेकर लोग रहने लग जाते हैं, फसलों का यहाँ पर उत्पादन किया जाता है, लेकिन इस समय जोखिम भरा साबित हो सकता है यमुना बैंक पर रहना। इसीलिए टेम्परेरी अरेंजमेंट जगह जगह पर टेंट स्थापित करके प्रशासन की तरफ से किए गए हैं। हथनीकुंड बैराज से जिस बड़ी संख्या के अंदर, जिस बड़ी मात्रा के अंदर पानी रिलीज हो रहा है, उससे यमुना जो खतरे का निशान है उससे ऊपर ही बह रही है और आज मंगलवार के पूरे दिन जो स्थिति है वो सामान्य नहीं रहेगी। हालांकि कुछ समय तक जो यमुना का वाटर लेवल है वो मॉडरेट ज़रूर दिखाई दे सकता है, क्योंकि 24 घंटे के दौरान वो लगातार बढ़ा ही है, आ, लेकिन सुबह के वक्त हमें कुछ घंटों के दौरान देखने के लिए मिला है कि जलस्तर के अंदर थोड़ी समानता आती हुई स्थापित हुई है। Delhi के अंदर बारिश नहीं हो रही है, ये एक अच्छे संकेत है, चूंकि दोहरी मार हो जाती है कि Delhi के अंदर अगर रेनफॉल है और पहाड़ों से भी लगातार जो बारिश हो रही है उसका पानी भी आगे रिलीज हो रहा है, जिससे कि यमुना का जो उफान है वो और ज़्यादा रौद्र रूप धारण कर लेता है। स्टैंड बाय यूनिट के ऊपर सभी चीज़ों को रखा गया है, प्रशासन की तैयारियां चाक चौबंद है। किसी भी स्तर के ऊपर बड़े जान माल के नुकसान की सूचना अभी तक सामने नहीं आई है। छह डिस्ट्रिक्ट एक साथ मिलकर कलेक्टिव एफर्ट्स कर रहे हैं। सेंट्रल वाटर कमीशन भी इसके अंदर इन्वॉल्व है। केंद्र की अगर मदद ली जाएगी तो उससे भी परहेज नहीं किया जाएगा, लेकिन लोगों को इस समय एहतियातन यमुना बैंक पे जाने से बचना चाहिए। वीडियो जर्नलिस्ट राहुल तनवान के साथ तरुण कालरा, जी मीडिया, Delhi.